हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर शादाब आप सभी लोगों का अपने चैनल हेल्थ नॉलिज चैनल में बहुत स्वागत करता हूँ आज की वीडियो हम बना रहे हैं घमारियों के उपर क्योंकि गर्मी आ रही है गर्मी आने वाली है बहुत जल्दी तो गर्मीयों के मौसम में घमारी का होना, हीट, रैशल का होना या प्रिकली हीट का होना बहुत ज़्यादा कॉमन है बच्चों में, बड़ों में और हर वर्ग के व्यक्तियों में घमारियां हो जाती हैं, बात करते हैं इसके कारणों की बात करते हैं और इसके लक्षणों की बात करते हैं और होमेपेथी के दुआरा आप इससे कैसे छुटकारा पा सकते हैं ये भी मैं आपको बताता हूँ तो सबसे पहले मैं request करूँगा अपने जितने भी नए वीवर्स हैं आप हमारे चैनल Health Knowledge चैनल को subscribe करें ताके आगे आने वाली सारी की सारी बहुत informative वीडियों आपको मिलती रहें और हमारी सभी वीडियों को आप अपने relative में अपने दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में ज़रूर शेयर करें ताके उनको भी एक अच्छी जानगारी हो जाए क्योंकि सेहत जो health है वो बहुत important है बहुत necessary भी है important भी है because health is wealth तो चलिए बात करते हैं घमारियों के उपर घमारिया गर्मियों के मौसम में ही होती है और इसका कारण होता है जब गर्मी के मौसम में लू चलती है बहुत जादा temperature गरम हो जाता है 40-45 से उपर हो जाता है तो हमारी body से पसीना निकलने लगता है जब हमारी body से पसीना सही तरह से नहीं निकल पाता और वो skin के अंदर ही trap हो जाता है उसकी वजह से हमारे गमोरिया लाल लाल लंग के दाने निकल आते हैं पसीने की जगा पर जब पसीना बाहर नहीं आ पाता गर्मियों के मौसम में गर्मी की वजह से कारण हो गया इसका पसीना इसका कारण हो गया है और बात करते हैं लक्षणों की लक्षण में पूरी बाड़ी पर कंधे पर गर्दन पर गले पर छाती पर हातों पर माते पर जहां जहां पसीना आ सकता है या जहां स्किन कपड़े से रगड़ खाती है वहां पर ये प्रॉब पर भी इस तरह के दाने देखे जा सकते हैं, लाल दाने होते हैं, इन में खुजली बहुत जादा होती है, जिसकी वज़ा से व्यक्ति सो नहीं पाता, कोई काम नहीं कर पाता, उसके अलावा इन में जलन होती है, मिर्चे लगती है, और व्यक्ति खुजाने के लिए बहुत ही उतावला हो जाता है और जब वो खुजली खुजा लेता है तो उसके बाद फिर ये प्राबलम और जादा बढ़ जाती है कुछ टाइम बाद फिर बढ़ जाती है और जो दैनिक कारिये हैं उनमें भी बहुत जादा प्राबलम आती रहती है उसके लिए हम बहुत सारे प्रिक बहुत ज्यादा आपकी सहायता करेंगे और यह जो मैडिसिन आप सब लोगों के घरों में होनी चाहिए क्योंकि अभी गर्मी आने वाली है तो हमने एडवांस में एक वीडियो बना दे जिससे की सब लोग उसका फायदा उठा सकें बात करते हैं दवाई की पहली मैडिसिन है नेट्रम्योर 30 आप यह मैडिसिन लाएंगे किसी भी हुमपेथिक जहां पर दवाया मिलती हैं मेडिकल स्टोर आप उसको कह सकते हैं वहां से नेट्रम्योर 30 लाएं और इसकी चार-चार बूने दिन में तीन बार जीपर डालेंगे तो कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि जो दाने निकल गए हैं जो घमारिया हो गई हैं उन में जलन होना बंध हो जाएगा उसके अलावा वो दबते चले जाएगे और बिल्कुल स्किन आपकी क्लियर हो जाएगी दूसरी में आपको बताता हूँ दूसरी मेंडिसन है डलकामारा 30 एक ऐसी मेंडिसन है अगर घमारिया पूरे शरीर पर हैं सिरसे लेकर बच्चों में पाउं तक पैर पे कमर पे और पूरी बॉड़ी पे अगर घमारिया हो रही है तो डलकामारा बहुत अच्छी दवाई ह जिससे की घमोरियों से छुटकारा पाया जा सकता है और इसमें एक लक्षन और है कि जब हम दानों पर पानी लगाया जाता है तो उनमें जलन हो जाती है जब आप हाथ या मूध होते हैं घमोरियों में तो उनमें जलन हो जाती है पानी से भी प्रॉब्लम होती है तो डलका मा बहुत अच्छा काम करती है इसमें तो मैंने आपको दो दवाईया बताई हैं एक दवाई है नेट्रम्योर 30 और डलका मारा 30 दोनों दवाईया आप ले सकते हैं लक्षनों के आधार पर चार-चार बूंदे दिन में तीन बार जीप पे डालेंगे कुछ दिनों में प्रॉब् बैक भी दे सकते हैं और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है जरूर शेयर करें लोगों को सब्सक्राइब करें कॉमेंट करें फिंट बैक करें कुछ भी करें जुड़े रहें और हमारा परिवार बढ़ा करने में बहुत ज्यादा सहयोग दें ताके पूरा भा को पूरा पूरा बजल जीजाब करें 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 तो करें किसे लगता सूरा हो वीडियो अपर वीडियो अधैर कर्वाबर कू